Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेवेंथ का understanding media चैप्टर। लेकिन इस चैप्टर को शुरू करने से पहले आप सबके लिए एक सवाल है, आपको सबसे अच्छा टीवी प्रोग्राम शिनचैन और डोरेमोन में से कौन सा लगता है? मतलब शिनचैन पसंद है या फिर डोरेमोन पसंद है? कुछ बच्चे बोलेंगे हम तो ये दोनों देखते ही नहीं, पहले कभी देखा होगा तो फटाफट कमेंट करके बताओ। और चलते हैं हम लोग मोटू लाल के क्लासरूम में, फिर इस चैप्टर को शुरू करेंगे। मैं हूँ मोटू लाल, मेरा गला है बहुत सुरीला, मेरी आवाज़ सुन के। अरे ये स्कूल बंद क्यों रखा है? अरे गार्ड भैया, आज स्कूल की छुट्टी है क्या? अरे बेटे मोटू लाल, क्या तुमने न्यूज़पेपर नहीं पढ़ा? न्यूज़पेपर के अंदर लिखा था कि आज हमारे सीएम की डेथ हुई है, इसलिए स्कूल बंद है और सब बच्चों की छुट्टी है। अरे यार शिट, सुबह सुबह इतना जल्दी मैं उठा, तैयार हुआ स्कूल में पढ़ने के लिए। चलो यार घर पर वापस चलता हूँ और मन्नू भैया से ही understanding media चैप्टर पढ़ लेता हूँ। क्या आप सबको पता है कि हम लोग रेडियो, टीवी, न्यूज़पेपर, इंटरनेट और भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें जिससे हम कम्युनिकेट करते हैं, इन सारी चीज़ों को एक वर्ड के अंदर डिस्क्राइब कर सकते हैं और उस वर्ड को हम लोग बोलते हैं मीडिया। तो अगर टीवी, रेडियो, न्यूज़पेपर इन सब की बात हमें एक साथ करनी है तो हम लोग इसे बोलेंगे मीडिया। तो मीडिया और टेक्नोलॉजी की बात करते हैं। न्यूज़पेपर, टेलीविज़न और रेडियो की हेल्प से हम बहुत सारे लोग यानी कि मिलियंस ऑफ पीपल तक रीच कर सकते हैं। मतलब कि अगर हमें कोई बात बतानी है बहुत सारे लोगों को तो हम न्यूज़पेपर, टेलीविज़न और रेडियो की हेल्प से बता सकते हैं। जैसा अभी मोटू लाल के साथ हुआ, सब बच्चों को पता चल गया था न्यूज़पेपर की हेल्प से कि स्कूल की छुट्टी है because chief minister की डेथ हुई है। बस मोटू लाल को ही नहीं पता चला क्योंकि उसने न्यूज़पेपर नहीं पढ़ा था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि न्यूज़पेपर, टेलीविज़न और रेडियो के हेल्प से we can reach millions of people. क्यों? क्योंकि ये कुछ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं न्यूज़पेपर, टेलीविज़न और रेडियो। सबसे पहले हम लोग प्रिंट मीडिया, जो चीज़ प्रिंट होती है, तो प्रिंट क्या चीज़ होते हैं? न्यूज़पेपर और मैगजीन्स। फिर आती है इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया, मतलब इसमें कोई प्रिंटिंग का काम नहीं होता। आप टीवी देखते हो जो उसके अंदर कुछ प्रिंट होता है क्या? नहीं। तो ये क्या हो गई? Electronics media. रेडियो देखते हो, इसके अंदर कुछ प्रिंट होता है क्या? नहीं। अच्छा, मोबाइल भी आ गया अब तो आपका इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया के अंदर। क्यों? क्योंकि आप देखो ना कि एज अ मीडिया ही तो मैं आपको रीच कर पा रहा हूँ। यूट्यूब की हेल्प से आप सब तक मैं ये चैप्टर पहुँचा पा रहा हूँ, पढ़ा पा रहा हूँ। तो यहाँ पर mobile is also a electronic media. Television की हेल्प से इमेजेस जो हैं वो बहुत दूर दूर तक ट्रैवल करती हैं थ्रू सैटेलाइट्स एंड केबल्स, जिसकी मदद से लोग न्यूज़ और एंटरटेनमेंट के चैनल देख पाते हैं। अब न्यूज़ क्या है जिसमें इंपॉर्टेंट खबरें आती हैं कि देश में क्या चल रहा है, क्या प्रॉब्लम है, क्या नहीं है। और जो एंटरटेनमेंट चैनल्स हैं इनसे हमारा एंटरटेनमेंट होता है, हंसी मजाक वाले चैनल्स हो गए। तो अलग अलग जो पार्ट होते हैं पूरे वर्ल्ड के, वहाँ से भी हम अलग अलग एंटरटेनमेंट चैनल को और न्यूज़ को देख सकते हैं। जैसे इंडिया में बैठ के अमेरिका की न्यूज़ देख सकते हैं हम लोग। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के Notes, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। Subscribe के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूं। अब बात करते हैं मीडिया और मनी की। अब आपको पता है कि ये सारी इंफॉर्मेशन पहुंचाना, ये सारी एंटरटेनमेंट की चीज़ें जैसे डोरेमोन, शिनचैन, ये क्या एंटरटेनमेंट चैनल्स हैं, तो हम इनसे एंटरटेन होते हैं, खुश होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम तक क्यों पहुंचाएगी मीडिया? उसको भी तो पैसा चाहिए, तो पैसा कहाँ से मिलता है मीडिया को? अरे भैया, इसका आंसर तो बहुत ही सिंपल है। हमारे घर में जो टीवी लगा हुआ है वो चलता किससे है? केबल से। और केबल के पैसे हमें केबल वाले भैया को देने पड़ते हैं। वो जब पैसे लेकर जाते हैं तो शायद वो आगे इन बड़ी बड़े चैनल वालों को पैसे दे देते होंगे, तभी फिर हम लोग टीवी देख पाते हैं। वाह मोटूलाल, बड़े स्मार्ट होते जा रहे हो। देखो, एक तो तरीका ये भी है जिसके थ्रू जो टीवी वाले हैं वो पैसा कमाते हैं। एक और तरीका है, देखो डिफरेंट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है मास मीडिया के अंदर। अब इसको मास क्यों बोला गया है? मास मतलब कि बहुत सारे लोगों के लिए न्यूज़ बनाई जाती है, बहुत सारे लोगों के लिए डोरेमोन और शिनचैन चैनल आते हैं, और भी कोई एंटरटेनमेंट का चैनल हो गया जैसे गाने वगैरह में टीवी में सुनने को मिलते हैं, बहुत सारे लोगों के लिए बनाए जाते हैं। तो ये क्या है, मास मीडिया बहुत सारे लोगों के लिए है। तो डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है मास मीडिया के लिए, जो कि बहुत एक्सपेंसिव होती है, बहुत महंगी होती है। तो ये जो तुम्हारे केबल वाले भैया पैसे लेके जाते हैं ना, इससे भी कुछ टीवी चैनल वालों का खास फ़ायदा नहीं होता। तो फिर ये क्या करते हैं, कहाँ से पैसे कमाते हैं, हम समझते हैं। सबसे पहले जब भी हम लोग एक न्यूज़ स्टूडियो को एग्जांपल के लिए ले रहे हैं, तो यहाँ पर न्यूज़ स्टूडियो में आंटी आपको खड़ी हुई दिख रही हैं, बस ये न्यूज़ पढ़ देंगी, काम हो गया, हमें तो ऐसा लग रहा है, बट ऐसा नहीं है। ये देखो, ये इनका पूरा ऑफिस है, देख रहे हो कितनी सारी यार, यहाँ पर तो टीवियाँ ही टीवियाँ और कितने सारे लोग काम कर रहे हैं। तो ये सारे लोग न्यूज़ को निकालना, न्यूज़ को प्रिंट करना, एडिट करना न्यूज़ को, मतलब बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट काम करते हैं जो कि एक्चुअली में बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। तो अगर एक न्यूज़ स्टूडियो की बात करते हैं तो दिखता तो ये एक ही पर्सन है, आंटी जी दिख रही हैं जैसे हमें, या कोई अंकल जी आके न्यूज़ पढ़ देंगे।
लेकिन ये जो आंटी जी या फिर अंकल जी होते हैं, सिर्फ इन्हीं तक बात खत्म नहीं होती, बहुत सारे और भी लोग होते हैं जिन्हें हमें पे करना होता है, तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट होती है। तो ग्रेट डील ऑफ मनी की हमें ज़रूरत पड़ती है इस सारे काम को कंप्लीट करने के लिए। तो जो मास मीडिया वाले हैं वो कहाँ से पैसा कमाएंगे? एक तरीका तो ये केबल वाला तरीका था, दूसरा तरीका है एडवर्टाइजिंग। कभी टीवी देखते देखते आपने उसके बीच में देखा है कि ऐड आने लगते हैं कार्स के, चॉकलेट्स के, क्लोथ्स के, मोबाइल फोन्स के। तो अब ये ऐड जो आते हैं ना, ये ऐड वाले भी क्या करते हैं, इन टीवी वालों को या फिर न्यूज़ चैनल्स वालों को या फिर जो भी आपके एंटरटेनमेंट चैनल हो गए उनको कुछ पैसे देते हैं, तभी वो अपने ऐड चलवा पाते हैं। लेकिन भैया ये जो ऐड वाले हैं ये टीवी चैनल वालों को अपने पैसे देकर अपने ऐड क्यों चलवाते हैं टीवी चैनल्स में? क्या फ़ायदा होता है इससे उन्हें? अच्छा मुझे बताओ कि मार्केट के अंदर कौन सी टॉफ़ी ट्रेंड में है, कौन सी चॉकलेट ट्रेंड में है, ये सारी चीज़ें आपको कहाँ से पता चलती हैं? इन एडवर्टाइजिंग्स की वजह से ही तो पता चलती हैं। तो ये ऐड आप कहाँ से देख रहे हो? टीवी से, और फिर आप उस चीज़ को जाकर खरीद रहे हो। क्या आपने टीवी में चॉकलेट का ऐड देखा, बोला अरे यार ये तो देखने में बड़ी टेस्टी लग रही है, इसको आज दुकान से जाके आज इसी चॉकलेट को खरीदूंगा। तो यहाँ पर जो भी पर्सन अपना ऐड करवाता है टीवी के अंदर, उसे भी क्या होता है, फायदा होता है, प्रॉफिट होता है, तभी तो वो ऐड करवाता है। ऐसे ही मोबाइल फोन्स के ऐड आते हैं। तो I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। तो the cost to advertise on a TV channel, अगर हमें एक टीवी चैनल के ऊपर एडवर्टाइज करवाना हो तो कितनी कॉस्ट आएगी, मतलब कितने पैसे देने पड़ेंगे? थाउजेंड रुपीज से पता है कितने तक जा सकते हैं? वन लाख रुपीज तक फॉर ओनली टेन सेकेंड्स। सिर्फ टेन सेकेंड्स के लिए आपका ऐड चलाया जाएगा टीवी पे और उसके लिए आपको थाउजेंड रुपीज से या थाउजेंड रुपीज से लेकर वन लाख रुपीज तक ले लिए जाएंगे। अब ये किस चीज़ पर डिपेंड करता है कि कितना चैनल पॉपुलर है। अगर कोई चैनल है जिसे बहुत सारे लोग देखते हैं तो ऑब्वियसली वो क्या करेगा, वो ज़्यादा पैसे लेगा, बोलेगा कि हम तुम्हारा ऐड दिखाने के लिए ज़्यादा पैसे लेंगे। अगर कोई चैनल है जो कि कम पॉपुलर है तो वो कम पैसों में भी मान जाएगा। अब आप सबके लिए एक क्विज है। अब एक वर्ड जो कि ऑफन यूज करा जाता है collectively to refer radio, TV, newspaper, internet और several other forms of communication के लिए, तो उस वर्ड को हम लोग क्या बोलते हैं? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। Option A telecommunication, option B press conference, option C communication, option D media. फटाफट कमेंट में आंसर लिखिए, देखते हैं कितने बच्चों का आंसर सही होता है। उन सब बच्चों को मैं पर्सनली आकर चॉकलेट देने वाला हूँ। अरे भैया यार, अगर चॉकलेट दे ही रहे हो तो उसके साथ थोड़े चिप्स हो जाए तो मज़ा ही आ जाएगा। अरे मोटू लाल, ये सिर्फ एक मजाक था, तुम्हें खाने के अलावा कुछ भी नहीं सूझता, थोड़ा पढ़ाई पे ध्यान दो। अब बात करते हैं हम लोग मीडिया और डेमोक्रेसी की। देखो मीडिया और डेमोक्रेसी है क्या चीज़। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि जो मीडिया है वो डेमोक्रेसी के अंदर कैसे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। देखो अगर हमारी कंट्री के अंदर कुछ भी गलत हो रहा है तो ये हमें पता कैसे चलेगा? हमारे देश के अंदर कहीं पे भी कुछ भी गलत हो रहा है तो उसके बारे में हमें पता चलता है न्यूज़ चैनल्स की हेल्प से। अगर न्यूज़ चैनल्स उस गलत चीज़ को दिखाए ही ना तो क्या हमें पता चलेगी वो बात? बिल्कुल नहीं पता चलेगी। तो इस वजह से जो मीडिया है वो डेमोक्रेसी के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। अब इसके अंदर न्यूज़ चैनल ही नहीं, न्यूज़पेपर ले लो एग्जाम्पल के लिए। अभी भी कहीं ऐसी जगहें हैं जहां पर लोग टीवी नहीं देखते, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। तो अब जो न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर के अंदर से ही तो हमें पता चलता है कि हमारे देश के अंदर क्या चीज़ गलत हो रही है। अगर न्यूज़पेपर वाले गलत चीज़ बताएंगे ही नहीं तो हमें पता कैसे चलेगी? तो इस वजह से जो मीडिया है वो डेमोक्रेसी के अंदर, किसी भी देश के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। अरे भैया, मुझे पता है कि मीडिया कैसे हेल्प करती है। मैं आपको एक किस्सा बताता हूँ। हमारे शहर में पानी नहीं आ रहा था। जब पानी नहीं आ रहा था तो हम लोग बहुत परेशान हुए। हमने न्यूज़ चैनल वालों से बात करने की कोशिश करी तो न्यूज़ चैनल वालों ने हमें बोला कि हम आपकी बात आगे गवर्नमेंट तक पहुंचाएंगे, तो शायद गवर्नमेंट आपके शहर के अंदर पानी दोबारा भेज दे। बिल्कुल सही। तो मीडिया क्या करता है, मीडिया न्यूज़ को दिखाता है, जिसकी हेल्प से गवर्नमेंट को पता चलता है अच्छा इस जगह पर पानी की कमी है तो इधर हमें पानी भेजना चाहिए, इधर के लोगों की हेल्प करनी चाहिए। अब एक एग्जाम्पल पानी है, इलेक्ट्रिसिटी ले लो। कोई ऐसी जगह है जहां पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं आती, तो मीडिया वहां पर पहुंच गया, न्यूज़ चैनल वाले पहुंच गए, उन्होंने बोला कि इधर इलेक्ट्रिसिटी नहीं आती, तो ये मैसेज किसके पास पहुंचेगा? गवर्नमेंट के पास। और लोग भी गवर्नमेंट को बोलना शुरू करेंगे अरे उधर इलेक्ट्रिसिटी भेजो, अरे उधर इलेक्ट्रिसिटी भेजो, तब फिर गवर्नमेंट उन्हें इलेक्ट्रिसिटी भी देगी। तो यहाँ पर जो मीडिया है बहुत सारे तरीके इस्तेमाल कर सकती है, जैसे लेटर्स लिख सकती है सीधे कंसर्न्ड मिनिस्टर को। मान लो अगर कोई ऐसा मिनिस्टर है जो कि उसका काम ही ये है कि हर जगह इलेक्ट्रिसिटी पहुंचवाना, हर जगह इलेक्ट्रिसिटी अच्छे से पहुंचे किसी भी स्टेट के अंदर, तो फिर मीडिया क्या करता है कि उसे लेटर लिख देगा कि सर देखो ऐसे ऐसे यहाँ यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही, आप वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पहुँचा दो। अच्छा, मीडिया ऑर्गेनाइज करता है पब्लिक प्रोटेस्ट को भी, मतलब जहाँ पर पब्लिक प्रोटेस्ट हो रहे हैं, लोग क्या कर रहे हैं, आवाज़ उठा रहे हैं सरकार के खिलाफ कि सरकार ने ये रूल गलत बनाया, तो वहाँ पर भी मीडिया पहुँच जाएगा और उनकी बात को सुनने की कोशिश करेगा और उनकी बात को गवर्नमेंट तक पहुँचाने की कोशिश करेगा। तो मीडिया बेसिकली क्या करता है कि जो भी लोगों की प्रॉब्लम है या फिर जो भी लोगों को दिक्कत आ रही है, उस प्रॉब्लम को, दिक्कत को गवर्नमेंट तक पहुंचाने का काम करता है। स्टार्टिंग अ सिग्नेचर कैंपेन, अगर मान लो आपके यहाँ पर स्ट्रीट लाइट काम नहीं कर रही, गली के अंदर एक लाइट है वो जल नहीं रही है, तो आप क्या कर सकते हो, एक स्ट्रीट कैंपेन की शुरुआत कर सकते हो। सब लोगों से साइन करवा सकते हो कि हम सब लोगों को परेशानी हो रही है इस लाइट के ना जलने से, और वो चीज़ आप ले जाकर किसको दे सकते हो, आप दे सकते हो वहाँ के मिनिस्टर को या फिर जो भी वहाँ के लीडर होंगे उन्हें, तो वो उस चीज़ को सही करा देंगे।
अच्छा, मीडिया की हेल्प से ही जो गवर्नमेंट है वो अपने प्रोग्राम्स को रीथिंक कर पाती है। जैसे अगर कोई प्रॉब्लम है किसी भी प्रोग्राम के अंदर गवर्नमेंट के, तो गवर्नमेंट को पता कैसे चलेगा कि हमारे इस प्रोग्राम के अंदर प्रॉब्लम है? मीडिया की हेल्प से। मीडिया बताता है कि देखो हम लोग आपको वीडियो के थ्रू, न्यूज़पेपर के थ्रू दिखा रहे हैं कि लोग कितना परेशान हो रहे हैं, ये आपका रूल गलत है, इसको बदलो। तो गवर्नमेंट फिर उस रूल को बदलती भी है। अब बात करते हैं इंडिपेंडेंट मीडिया की। इसका मतलब क्या है? मान लो गवर्नमेंट ने कोई रूल बनाया, उस रूल के अंदर बहुत सारी कमियां थी, तो मीडिया वाले क्या करेंगे, उस कमी के बारे में गवर्नमेंट को बताएंगे। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या कहा मीडिया वालों को कि ये जो हमारी कमी है ना, इस कमी के बारे में तुम अपने न्यूज़ चैनल पे या फिर न्यूज़पेपर में मत बताओ। अगर लोगों को पता चल गया इस कमी के बारे में तो लोग हमारे खिलाफ आवाज़ उठाने लग जाएंगे, भड़क जाएंगे, लोग आंदोलन करेंगे, क्या करेंगे, प्रोटेस्ट वगैरह करेंगे। तो यहाँ पर जो मीडिया है उसको क्या कर लिया गवर्नमेंट ने अपने कंट्रोल में। तो उसकी हेल्प से क्या हो रहा है, अगर उसको कंट्रोल में कर लिया मीडिया को गवर्नमेंट ने, तो फिर वो सच्चाई नहीं बता पाएगा मीडिया। तो इस वजह से एक इंडिपेंडेंट मीडिया का होना बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी डेमोक्रेसी के अंदर। लेकिन जो एक्चुअली में रियलिटी है वो ये है कि जो गवर्नमेंट है वो क्या करती है, मीडिया को कंट्रोल करती है। गवर्नमेंट बोल देती है मीडिया वालों को कि देखो हमारे खिलाफ कोई भी गलत न्यूज़ है उसे मत दिखा देना, अगर तुमने गलत न्यूज़ दिखा दी तो तुम्हारा न्यूज़ चैनल बंद करा देंगे। तो इस टाइप से उन्हें डराया जाता है, धमकाया जाता है। अच्छा, कुछ बिजनेस हाउसेज होते हैं, मतलब कुछ बिजनेस ओनर होते हैं, मान लो वो गंदा सामान बना रहे हैं। कोई एक बिजनेस ओनर है जो कि क्या बना रहा है, खाने पीने की कोई एक ऐसी चीज़ बना रहा है जिसे खाकर लोगों के अंदर बीमारियां होंगी। तो वो क्या चाहता है कि ये चीज़ लोगों को नहीं पता चले। तो ये चीज़ पता कैसे चलेगी, सबसे पहले इस पे ध्यान दो लोगों को। लोगों को पता चलेगी न्यूज़ की हेल्प से या न्यूज़पेपर्स की हेल्प से। अगर इन न्यूज़ वालों को और न्यूज़पेपर वालों को कंट्रोल कर लिया जाए, पैसे दे दिए जाएं बहुत सारे और बोल दिया जाए कि इस गलत चीज़ के बारे में तुम अपनी न्यूज़ या न्यूज़पेपर में मत दिखाना, टीवी में मत दिखाना या फिर न्यूज़पेपर के अंदर मत लिखना या रेडियो में भी मत बताना। तो इस तरीके से जो बिजनेस हाउसेज होते हैं वो भी मीडिया को कंट्रोल करते हैं। तो एक्चुअली में जो मीडिया क्या होना चाहिए, इंडिपेंडेंट होना चाहिए, मतलब किसी के भी कंट्रोल में ना हो। बट रियलिटी में हमें ये देखने को मिलता है कि मीडिया को गवर्नमेंट कंट्रोल करती है और बिजनेस हाउसेज कंट्रोल करते हैं। अब बात करते हैं एजेंडाज की। क्या चीज़ न्यूज़ के अंदर आनी चाहिए और क्या चीज़ न्यूज़ के अंदर नहीं आनी चाहिए, इसे डिसाइड कौन करेगा? अरे ये तो बहुत ही सिंपल है, इसे डिसाइड तो मीडिया ही करेगा। मतलब न्यूज़पेपर वाले जो कंपनी होगी वो डिसाइड करेगी, जो न्यूज़ चैनल वाली कंपनी होगी वो डिसाइड करेगी, जो रेडियो की कंपनी होगी वो डिसाइड करेगी। और ये सारी चीज़ क्या थी, मीडिया थी। तो मीडिया ही डिसाइड करेगा कि क्या चीज़ आनी चाहिए, क्या चीज़ न्यूज़ में नहीं आनी चाहिए। तो कौन सी स्टोरीज पे फोकस करना है इसके बारे में क्या बताएगा, मीडिया ही बताएगा। वही डिसाइड करेगा कि क्या चीज़ न्यूज़ वर्दी है और क्या चीज़ न्यूज़ वर्दी नहीं है।
तो अगर मीडिया किसी पर्टिकुलर इशू के ऊपर फोकस करे, जैसे मीडिया ने एक इशू के ऊपर फोकस करा कि गर्ल चाइल्ड जो है इनकी शादी लेट करानी चाहिए, और लोगों को बताया, लोगों को इन्फ्लुएंस करा, लोगों के थॉट्स को, फीलिंग्स को और एक्शंस को, तो क्या होगा कि बहुत ज़्यादा लोग इस पे ध्यान देने लगेंगे। लोगों को मीडिया बताएगा फ़ायदे के, देखो जो गर्ल चाइल्ड है, जो लड़कियां हैं, उनकी शादी बाद में क्यों करनी चाहिए, यंग एज में क्यों नहीं करनी चाहिए, बाद में इसलिए करनी चाहिए क्योंकि वो थोड़ा पढ़ लिख लेंगी, उनकी जॉब लग जाएगी। ये सारी चीज़ें, ये सारे बेनिफिट्स अगर बताएगा मीडिया तो फिर क्या होगा कि लोग काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ पर अटेंशन देंगे और शायद फिर गवर्नमेंट कुछ ऐसा रूल बना भी दे जिससे कि गर्ल चाइल्ड की मैरिज लेट हुआ करे। तो एक ये मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। इसी तरीके से कोई पर्टिकुलर इशू है उस पर फोकस करता है मीडिया। बहुत सारे ऐसे इंस्टेंस भी हैं जहां पर जो मीडिया है वो कोई जो प्रॉब्लम है, कोई इशू है हमारी कंट्री के अंदर, उस पर फोकस करने की जगह उल्टी फुल्टी चीज़ों के ऊपर फोकस कर रहा है। मतलब एक्चुअली में जो कोई प्रॉब्लम हमारी कंट्री के अंदर चल रही है वो प्रॉब्लम के बारे में बता नहीं रहे न्यूज़ चैनल वाले, कुछ और ही बातें बताए जा रहे हैं। जैसे कि शिनचैन को, शिनचैन को क्या चीज़ पसंद है, इस टाइप की न्यूज़ आ रही है आलतू फालतू न्यूज़ चैनल्स में। तो ये सारी न्यूज़ हमारे किसी काम की नहीं है ना कि शिनचैन को क्या पसंद है, हमें तो ये जानना है ना कि हमारे देश में क्या प्रॉब्लम हो रही है। तो इस तरीके से बहुत सारे पर्टिकुलर इश्यूज होते हैं जिसके ऊपर कभी-कभी मीडिया फोकस नहीं करता। अब देखो ये लोकल मीडिया भी होता है। अब ये लोकल मीडिया क्या है? लोकल मीडिया का मतलब ही बहुत सिंपल सा है। यहाँ पर हमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी दिया है बुक में, बट मैं आपको सिंपल तरीके से समझाता हूँ। जैसे कि हमारा जो शहर है, इस शहर के अंदर पानी नहीं आ रहा एग्जाम्पल के लिए, तो ये चीज़ कौन प्रिंट करेगा? Local media. अच्छा, एक मीडिया ऐसा होता है, मतलब हमारा जो लोकल मीडिया के अंदर जो भी न्यूज़पेपर होगा वो प्रिंट कर देगा। अच्छा, अब एक न्यूज़पेपर ऐसा होता है जो कि पूरे स्टेट के लिए बनाया जाता है। एग्जाम्पल के लिए हम ले रहे हैं उत्तर प्रदेश को। अब उत्तर प्रदेश के अंदर मान लो हम नोएडा के अंदर रहते हैं, नोएडा एक छोटी सी जगह है, वहां पर हम रह रहे हैं एग्जाम्पल के लिए। नोएडा के अंदर पानी नहीं आ रहा, तो अब नोएडा के अंदर ही पानी नहीं आ रहा, ऐसा थोड़ा ना है कि पूरे उत्तर प्रदेश की सारी जगहों पे पानी नहीं आ रहा, सिर्फ नोएडा में ही नहीं आ रहा ना पानी। तो यहाँ की प्रॉब्लम को कौन बताएगा? यहाँ के न्यूज़पेपर वाले, टीवी चैनल वाले, जो कि लोकल है। तो लोकल मीडिया क्या करेगा? इस प्रॉब्लम को बताएगा और गवर्नमेंट तक लेकर जाएगा। लेकिन क्या इस प्रॉब्लम को हमें पूरे जो पूरा स्टेट का न्यूज़पेपर है, एक न्यूज़पेपर जो कि पूरे स्टेट के लिए प्रिंट करा जाता है, वहाँ पर लिखने की ज़रूरत है? नहीं, क्योंकि स्टेट के लिए क्या लिखने की ज़रूरत है हमें ये प्रॉब्लम के बारे में, है ना। स्टेट के अंदर तो वो प्रॉब्लम लिखने की ज़रूरत है जो कि पूरे के पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर, यूपी के अंदर प्रॉब्लम है। जैसे आप यूपी ले रहे हो, राजस्थान ले लो, राजस्थान के अंदर मान लो राजस्थान के अंदर कोई एक छोटी सी जगह है जहाँ पर पानी नहीं आ रहा, तो वहाँ का लोकल मीडिया इस बात को गवर्नमेंट तक पहुँचा देगा।
लेकिन अगर राजस्थान के अंदर, पूरे राजस्थान के अंदर कोई एक कॉमन प्रॉब्लम है, जैसे चाइल्ड मैरिज है कि बचपन में ही बच्चों की शादी कर दी जाती है, कॉमन प्रॉब्लम है पूरे राजस्थान में, तो इसके बारे में जो वहाँ का पूरा बड़े वाले न्यूज़ चैनल्स होंगे, जो बड़े वाले न्यूज़पेपर्स होंगे, जो पूरे स्टेट के लिए प्रिंट होते होंगे, वहाँ के लिए अलग होंगे। तो जो लोकल मीडिया है वो हमारे आसपास जो लोकल प्रॉब्लम्स होती हैं उन्हें एड्रेस करता है, और जो एक हमारे बड़े जो न्यूज़ चैनल्स होते हैं वो अलग प्रॉब्लम्स को एड्रेस करते हैं। सोशल एडवर्टाइजिंग भी हमें देखने को मिलती है। अभी हमने देखा कि एडवर्टाइजमेंट की हेल्प से ही हमें क्या करा जाता है, हमें बताया जाता है कि भाई हमारे थॉट्स को इन्फ्लुएंस करा जाता है कि भाई ये वाली चॉकलेट अब मार्केट में लेटेस्ट चल रही है, ये वाली चॉकलेट हमें ख़रीदनी चाहिए, ये वाली जो च्युइंगम है ये बड़ी अच्छी होती है, इसके अंदर टैटू भी आता है, ये वाली च्युइंगम खरीदेंगे। तो इस तरीके से हमारे थॉट्स को इन्फ्लुएंस करा जाता है। इसी वजह से गवर्नमेंट भी क्या करती है, कभी-कभी एडवर्टाइजमेंट्स निकालती है। जैसे यहाँ पर एक एडवर्टाइजमेंट निकाला है गवर्नमेंट ने कि जो रेलवे है उसको क्रॉस करते समय आपको ध्यान देना है, अलर्टनेस रखनी है, ठीक है। तो अलर्टनेस के लिए यहाँ पर गवर्नमेंट ने एक एडवर्टाइजिंग दिया कि लोग शायद इसको पढ़ के समझदार हो जाएं और जब यहाँ से ट्रेन आ रही है तो अपनी कार को निकालने की कोशिश ना करें, क्योंकि ट्रेन की जो स्पीड होती है ना बहुत फास्ट होती है। लगता तो हमें ऐसे कि बहुत धीरे धीरे आ रही है, लेकिन एक्चुअली में बहुत फास्ट होती है स्पीड। तो यहीं पे ये चैप्टर होता है फिनिश। आप सबके लिए एक होमवर्क है कि फटाफट इस चैप्टर को बुक से भी एक बार रीड कर लेना अगर टाइम मिले तो। तो आप सबके लिए क्वेश्चन भी है कि what is electronics media, इसके बारे में फटाफट कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करना। और अगर आपको इस चैप्टर के Notes चाहिए, मतलब बुक के अंदर अगर ये चैप्टर देखोगे तो बहुत बड़ा है, एग्जाम से पहले हमें टाइम नहीं मिलेगा इतना बड़ा चैप्टर पढ़ के और रिवाइज करने के लिए, तो ये Notes आपके बहुत कम आएंगे, बहुत शॉर्ट है ये Notes. दूसरी चीज़, अगर आपको Sample Paper चाहिए, मतलब अब आपको पता है कि आप बड़ी क्लास में आ गए हो, सेवेंथ क्लास में आ गए हो, बुक के पीछे के क्वेश्चंस नहीं आते। अब कहाँ से आते हैं क्वेश्चंस? बीच बीच से आ जाते हैं चैप्टर के। तो ये बीच बीच के क्वेश्चन सर पता कैसे चलेंगे हमें? ये पता चलेंगे आपको Sample Paper की हेल्प से। Sample Paper के अंदर वो सारे क्वेश्चंस मैंने डाल रखे हैं जो कि आपके एग्जाम्स में मोस्टली टीचर पूछते हैं, सारे टॉपिक्स जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो Sample Paper आपका एक तरीके से टेस्ट पेपर हो गया, जो कि अगर आप मेंबर बनोगे तो आपको मिल जाएगा, साथ ही में ShoutOut भी। तो ये तीनों चीज़ें आपको मिलेंगी अगर आप मेंबर बनते हो। लेकिन ये मेंबर बनना कैसे है? Subscribe के साथ में ज्वाइन का बटन है, उस पर क्लिक करके आपको मेंबर बनना है। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है और ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। So thank you so much for watching. फटाफट वीडियो को लाइक करो, चैनल को Subscribe करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। लेकिन शेयर क्यों करना है? Because sharing is caring. See you in the next video. Bye bye till then.